Welcome student, player of numbers के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सुधीन्द्र पांडे। हम है वीडियो लेक्चर टेन में ऑफ चैप्टर लॉजिक। आज फ्रेंड हम एक्सरसाइज 1.2 के क्वेश्चन नंबर टू के फिफ्थ सब क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। क्यों फ्रेंड? क्योंकि लास्ट वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर टू के पहले चार सब क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए थे। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर मैं हमेशा आपके लिए इंपॉर्टेंट वीडियोस अपलोड करता रहता हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आइए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिस सेट 1.2 क्वेश्चन नंबर टू का फिफ्थ सब क्वेश्चन फ्रेंड। तो पहले हम लोग एक बार रिवाइज कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू में क्या था। क्वेश्चन नंबर टू में फ्रेंड हमको क्या करना था, using truth table prove the following logical equivalence. जो यहाँ पे लॉजिकल इक्विवेलेंस दिए गए हैं फ्रेंड, इसको ट्रूथ टेबल की मदद से मुझे क्या करना था, प्रूव करना था। तो यहाँ पे जो पांचवा सब क्वेश्चन दिया गया है फ्रेंड वो क्या है, पी और Q implies R equivalence to P implies R and Q implies R. इसको मुझे क्या करना है फ्रेंड, प्रूव करना है। तो ये मेरा एलएचएस है फ्रेंड और ये मेरा क्या है, आरएचएस है। तो एलएचएस का ट्रूथ टेबल मुझे पहले फाइंड करना पड़ेगा, उसके बाद मुझे आरएचएस का ट्रूथ टेबल फाइंड करना पड़ेगा। उसके बाद दोनों को देखना है फ्रेंड इक्वल है क्या, ये मुझे प्रूव करना है। और मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं फ्रेंड, ये यहाँ पे जो लॉजिकल इक्विवेलेंस दिया गया है इसका जो ट्रूथ टेबल होगा ये ऑलवेज ट्रू ही रहेगा। मतलब जो इसका ट्रूथ टेबल आएगा और इसका जो ट्रूथ टेबल आएगा दोनों आपस में इक्वल ही रहेंगे, बट इसको मुझे करके दिखाना है। कभी भी इसका और इसका ट्रूथ टेबल अलग नहीं मिलने वाला है, डिफरेंट नहीं मिलने वाला है। ऑलवेज मुझे क्या मिलेंगे, सेम ट्रूथ वैल्यू मिलेंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले तो फ्रेंड हम देख लेते हैं इसमें स्टेटमेंट कितने हैं। पहला स्टेटमेंट पी है, दूसरा क्यू है और तीसरा वाला क्या है फ्रेंड, आर है। मतलब कितने स्टेटमेंट है इसमें, थ्री स्टेटमेंट है फ्रेंड। तो मुझे पहले क्या करना है, जो तीनों स्टेटमेंट है उसके हमको आउटकम लिखने हैं। तो मैं क्या करता हूँ, पी क्यू आर के पहले आउटकम लिख देता हूँ। आउटकम को कैसे लिखना है फ्रेंड, मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो में कैसे लिखना है। अगर जो पहला वाला टर्म है फ्रेंड क्या है यहाँ पे पी है, तो पी के आउटकम कैसे लिखना है, पहले आपको क्या करना है, फोर टाइम्स ट्रू लिखने हैं फ्रेंड। फोर टाइम्स तो ट्रू लिखने के बाद उसके बाद फोर टाइम आप क्या लिखोगे, फॉल्स लिख दोगे। उसके बाद क्या करना है फ्रेंड, अगर आपको क्यू के आउटकम लिखने हैं तो कैसे करोगे, जो यहाँ पे हमने फोर बार लिखा था फ्रेंड उसको हमको टू बार लिखना है। मतलब two times true then two times क्या होगा, फॉल्स होगा। उसके बाद अगेन टू टाइम्स ट्रू, उसके बाद दो टाइम क्या होगा फ्रेंड, यहाँ पे भी क्या आ जाएगा, फॉल्स आ जाएगा। अब फ्रेंड हम लोग आर के भी क्या करेंगे, आउटकम लिख देंगे। आर के आउटकम कैसे लिखने हैं फ्रेंड, पहला ट्रू लिखना है, उसके बाद अल्टरनेट कर देना है। दूसरा क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा, then again true again false again true again false होगा फ्रेंड। ये ट्रू होगा, ये वाला क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। यहाँ पे मैंने पी क्यू आर के आउटकम लिख दिए। उसके पहले हम लोग क्या करते हैं, अभी क्या करते हैं फ्रेंड, पहले कॉलम्स को डिवाइड कर देते हैं। ये मेरा पहला कॉलम हो गया, ये दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, ये सातवां हो जाएगा और ये वाला लास्ट वाला आठवां हो जाएगा फ्रेंड। तो हमारा एल एच एस किसमें है फ्रेंड, ये वाला हमारा एल एच एस है फ्रेंड, मतलब जो फिफ्थ कॉलम है फ्रेंड इसका ट्रूथ टेबल मुझे फाइंड करना है एंड एट्थ वाला मुझे ट्रूथ टेबल फाइंड करना है। इसको दोनों को मुझे क्या करना है, कंपेयर करना है फ्रेंड, फिफ्थ एंड एट्थ को कंपेयर करना है। तो पहले हम लोग क्या करेंगे, पी और क्यू फाइंड करेंगे, क्योंकि पी और क्यू की हेल्प से हम लोग फिफ्थ वाले कॉलम का ट्रूथ वैल्यू फाइंड करेंगे। तो अगर मैं पी और क्यू फाइंड करता हूँ फ्रेंड, तो और में हमने सीखा था अगर दोनों फॉल्स है तो ही फॉल्स, अदरवाइज क्या होता है, ट्रू होता है। तो ये ट्रू हो जाएगा, ये भी ट्रू होगा, ये भी ट्रू होगा, ये ट्रू होगा, ये भी ट्रू हो जाएगा फ्रेंड, ये भी ट्रू हो जाएगा, ये वाला फॉल्स होगा एंड ये वाला भी क्या होगा, फॉल्स हो जाएगा। उसके बाद अभी क्या फाइंड करना है, अभी मुझे फाइंड करना है पी और क्यू इम्प्लाइसेस आर, मतलब इसकी और इसकी हेल्प से मुझे ये वाले कॉलम का ट्रूथ वैल्यू फाइंड करना है। तो यहाँ पे पी और क्यू है और यहाँ पे क्या है, आर है फ्रेंड। तो अगर मैं इम्प्लाइसेस यूज करूंगा तो क्या होगा, दोनों ट्रू है तो ये हो जाएगा ट्रू, पहला ट्रू दूसरा फॉल्स है फ्रेंड, तो क्या होगा, फॉल्स होगा। ये वाला भी ट्रू होगा, पहला ट्रू दूसरा फॉल्स तो ये फॉल्स हो जाएगा, ये ट्रू हो जाएगा, ये फॉल्स हो जाएगा, ये भी ट्रू होगा और ये भी क्या होगा फ्रेंड, ट्रू हो जाएगा। अब फ्रेंड हम लोग पी इम्प्लाइसेस आर फाइंड करेंगे। पी इम्प्लाइसेस आर मतलब ये पहला और तीसरा कॉलम मुझे देखना है। पी इम्प्लाइसेस आर अगर मैं फाइंड करता हूँ तो ये ट्रू मिलेगा, ये फॉल्स हो जाएगा, ये ट्रू होगा, ये फॉल्स होगा, ये ट्रू, ये ट्रू, ये भी ट्रू होगा फ्रेंड, एंड ये वाला भी क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड मुझे क्यू इम्प्लाइसेस आर अभी फाइंड करना है, मतलब इसका इम्प्लाइसेस मुझे अभी फाइंड करना है दूसरे एंड तीसरे कॉलम का। तो पहला वाला ट्रू होगा, दूसरा फॉल्स, तीसरा ट्रू, चौथा ट्रू, पांचवा भी ट्रू हो जाएगा फ्रेंड, छठा फॉल्स हो जाएगा। इसके बाद ये भी ट्रू होगा और ये भी ट्रू हो जाएगा। अब क्या करना है फ्रेंड, अब मुझे फाइंड करना है P implies R and Q implies R, मतलब जो हमारा छठा एंड सातवां कॉलम है इन दोनों को लेकर मुझे एंड लॉजिकल इक्विवेलेंस यहाँ पे यूज करना है फ्रेंड। तो यहाँ पे अगर मैं एंड यूज करूंगा तो ट्रू ट्रू क्या होता है, ट्रू होता है, तो ये ट्रू हो जाएगा, ये फॉल्स होगा, ये ट्रू हो जाएगा, ये भी फॉल्स होगा, ये ट्रू हो जाएगा, ये फॉल्स होगा, ये ट्रू होगा फ्रेंड, एंड ये वाला भी क्या होगा, ट्रू होगा। अब मुझे क्या करना है फ्रेंड, अब यहाँ पे हमने सारे ट्रूथ वैल्यू को फाइंड कर लिया है। अब मुझे क्या कंपेयर करना है, मुझे फिफ्थ एंड एट कॉलम को कंपेयर करना है। फिफ्थ एंड एट कॉलम को अगर मैं कंपेयर करता हूँ friend, true false true false true false true true, यहाँ पे भी सेम आउटकम मुझे मिली है फ्रेंड। मतलब फिफ्थ एंड एट कॉलम को अगर मैं कंपेयर करता हूं तो इससे ये प्रूव हो जाता है कि जो ऊपर वाला स्टेटमेंट दिया गया है ये लॉजिकल इक्विवेलेंस से प्रूव हो चुका है फ्रेंड। इसको मैंने ट्रूथ टेबल से प्रूव कर दिया है। चलिए अभी हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करते हैं। फ्रेंड यहाँ पे सिक्स सब क्वेश्चन दिया गया है, P implies in a bracket Q and R equivalence to P implies Q and P implies R. इसको मुझे क्या करना है फ्रेंड, प्रूव करना है।
ये भी ऊपर वाले क्वेश्चन के जैसा है फ्रेंड, इसलिए ये वाला क्वेश्चन आप लोग होमवर्क करोगे। होमवर्क करके जो भी आपका ट्रूथ वैल्यू आता है फ्रेंड आपको कमेंट करके बताना है कि आपको सेम आउटकम मिले हैं कि डिफरेंट आउटकम मिल रहे हैं इसमें। और अगर आपको डाउट है फ्रेंड तो मैंने अपने इंस्टाग्राम पेज और फेसबुक पेज के लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप हमसे वहां पर भी जुड़ के डाउट पूछ सकते हो। फ्रेंड यहाँ पे जो सेवंथ सब क्वेश्चन दिया गया है इसमें दिया गया है P implies in a bracket Q and R equivalence to क्या दिया गया है फ्रेंड, P and Q, बीच में कोई सिंबल नहीं है फ्रेंड, एंड यहाँ पे दिया गया है P implies R। ये इनकरेक्ट क्वेश्चन है फ्रेंड, यहाँ पे समथिंग मिसिंग है फ्रेंड, यहाँ पे या तो नेगेशन आएगा या एंड और कोई तो सिंबल आएगा, तभी ये क्वेश्चन कंप्लीट होगा। ये क्वेश्चन इनकम्प्लीट है फ्रेंड, इसलिए ये क्वेश्चन को हम लोग अभी सॉल्व नहीं करेंगे बिकॉज ये इनकम्प्लीट क्वेश्चन है फ्रेंड। तो हम लोग अभी एट्थ वाला क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे एट्थ वाला क्वेश्चन दिया गया है P and in a bracket Q और R equivalence to P and Q और in a bracket P and R। ये दोनों को मुझे क्या करना है फ्रेंड, प्रूव करना है। तो इसमें स्टेटमेंट कितने हैं, पी क्यू आर, तीन स्टेटमेंट है फ्रेंड। तो मैंने यहाँ पे पी क्यू आर को रिप्रेजेंट किया। पहले हम क्या करते हैं, कॉलम को डिवाइड कर देते हैं। ये हमारा पहला कॉलम हो जाएगा, ये दूसरा, ये तीसरा होगा, ये चौथा होगा, पांचवा, छठा, सातवां एंड ये लास्ट वाला आठवां कॉलम हो जाएगा फ्रेंड। मुझे किससे किससे लेना देना है, यहाँ पे P and in a bracket Q और आर दिया गया है, मतलब ये फिफ्थ कॉलम है फ्रेंड। तो मुझे फिफ्थ वाले की ट्रूथ वैल्यू फाइंड करनी है फ्रेंड, एंड किसकी फाइंड करनी है फ्रेंड, एंड लास्ट वाले एट्थ वाले की फाइंड करनी है। तो मुझे फिफ्थ एंड एट वाले को इक्वल प्रूव करना है। तो हम लोग क्या करते हैं, पहले स्टार्ट करते हैं, पी क्यू आर के आउटकम लिख देते हैं। पी क्यू आर के फ्रेंड अगर मैं आउटकम लिखता हूं तो पहले मैं आउटकम लिखूंगा, चार टाइम ट्रू आएगा फ्रेंड, देन क्या आएगा, फोर टाइम क्या आएगा, फॉल्स आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने फोर टाइम फॉल्स भी लिख दिया। उसके बाद क्यू के लिखते हैं, दो टाइम इसके भी ट्रू रहेंगे फ्रेंड, देन दो टाइम क्या होंगे, फॉल्स होंगे, again two times true, again two times क्या होगा, फॉल्स होगा। उसके बाद फ्रेंड आर के लिखने हैं, आर में मुझे क्या करना है, अल्टरनेट कर देना है, पहला ट्रू दूसरा क्या होगा, फॉल्स होगा, then true then false, again true again false, again true क्या होगा, अगेन क्या होगा, फॉल्स होगा। पी क्यू आर के मैंने यहाँ पे आउटकम लिख दिए। अब फ्रेंड यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है क्यू और आर, मुझे अभी क्यू और आर फाइंड करना है, मतलब इन दोनों का यूज करना है। तो यहाँ पे दोनों ट्रू दिया गया फ्रेंड, इसलिए ट्रू हो जाएगा, ये भी ट्रू होगा, ये भी ट्रू होगा, ये होगा फॉल्स बिकॉज दोनों फॉल्स है, ये हो जाएगा ट्रू, ये भी ट्रू होगा, ये भी ट्रू होगा और ये वाला क्या होगा, फॉल्स होगा। मैंने यहाँ पे क्यू और आर फाइंड कर लिया। अब क्या फाइंड करना है, अब मुझे P and in a bracket Q और आर फाइंड करना है फ्रेंड। तो अभी P का और ये वाले पार्ट का मुझे यूज करना है फ्रेंड। तो एंड यूज करना है, इसलिए ट्रू ट्रू तो ट्रू होगा, ये भी ट्रू हो जाएगा, ये भी ट्रू होगा, ये फॉल्स होगा, ये फॉल्स होगा, ये फॉल्स, ये फॉल्स और ये वाला भी फ्रेंड क्या होगा, फॉल्स हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे क्या दिया गया है, यहाँ पे दिया गया है P and Q। P and Q मतलब ये वाले पार्ट का मुझे एंड का सिंबल इसमें यूज करना है फ्रेंड। तो ये वाला हो जाएगा ट्रू, ये भी ट्रू हो जाएगा फ्रेंड। उसके बाद फ्रेंड ये वाला क्या होगा, ये फॉल्स हो जाएगा, ये भी फॉल्स होगा, ये फॉल्स होगा, ये भी फॉल्स हो जाएगा, ये दोनों भी क्या होंगे फ्रेंड, फॉल्स हो जाएंगे बिकॉज दोनों में मुझे कहीं ना कहीं एफ मिल रहा है फ्रेंड।
उसके बाद मुझे पी एंड आर फाइंड करना है, मुझे ये वाले पार्ट का यूज करना है अभी। तो ट्रू ट्रू क्या होगा, ट्रू होगा, ये वाला हो जाएगा फॉल्स, ये ट्रू हो जाएगा, ये फॉल्स होगा फ्रेंड, ये फॉल्स होगा, ये फॉल्स होगा, ये दोनों भी क्या होंगे, फॉल्स होंगे। ये दोनों मैंने फाइंड कर लिया। अब ये दोनों का यूज करके मुझे और का लॉजिकल और का कनेक्टिव यूज करना है। तो अगर मैं फ्रेंड इसमें और का कनेक्टिव यूज करता हूं तो और में क्या सीखा था हमने, अगर दोनों फॉल्स है तो ही फॉल्स होगा, अदरवाइज क्या होता है, ट्रू होता है। तो पहला ट्रू हो जाएगा फ्रेंड, ये भी ट्रू हो जाएगा, ये ट्रू हो जाएगा, ये होगा फॉल्स, ये फॉल्स, ये फॉल्स, ये फॉल्स और ये फॉल्स हो गया फ्रेंड। तो यहाँ पे अगर मैं फिफ्थ एंड एट्थ कॉलम को कंपेयर करता हूँ तो पहले तीन यहाँ पे ट्रू है, यहाँ पे भी पहले तीन ट्रू मिले हैं, उसके बाद पांचों यहाँ पे फॉल्स है फ्रेंड, यहाँ पे भी पांचों फॉल्स मिले हैं मुझे। मतलब मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ फिफ्थ एंड एट का जो कॉलम जो ट्रूथ टेबल मिला है वो इक्वल मिला है फ्रेंड। तो इससे क्या होता है, ये जो हमारा एट्थ सब क्वेश्चन है ये प्रूव हो जाता है, ये लॉजिकल इक्विवेलेंस को प्रूव करता है फ्रेंड। चलिए अभी हम लोग नेक्स्ट वाला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे नाइन्थ सब क्वेश्चन दिया गया है, in a bracket negation of in a bracket P और क्यू और इन अ ब्रैकेट पी और Q bracket closed and R equal to R friend. मतलब ये वाला जो हमारा पार्ट एल एच एस है फ्रेंड, इसका जो ट्रूथ वैल्यू होगा वो आर के ट्रूथ वैल्यू के इक्वल रहेगा फ्रेंड, यही मुझे प्रूव करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले इसमें स्टेटमेंट कितने हैं, यहाँ पे मुझे तीन स्टेटमेंट दिख रहे हैं, पहला पी, दूसरा क्यू, तीसरा क्या है फ्रेंड, आर है। तो मैंने यहाँ पे पी क्यू आर को रिप्रेजेंट किया फ्रेंड। उसके बाद मैं क्या करता हूँ, कॉलम को रिप्रेजेंट कर देता हूँ। ये मेरा पहला कॉलम हो गया, ये दूसरा, ये तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा और ये वाला फ्रेंड हमारा सातवां कॉलम हो जाएगा। जगह नहीं थी इसलिए इसको मैंने ऊपर लिख दिया फ्रेंड लास्ट वाले को। तो फ्रेंड चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले मैं क्या करता हूँ, पी क्यू आर के आउटकम लिख देता हूँ। आउटकम कैसे लिखना है फ्रेंड, अगर तीन स्टेटमेंट रहेंगे तो आउटकम कितने होंगे, एट होंगे। कैसे फाइंड करना है उसको, two raise to the power N के फॉर्म में फाइंड कर सकते हैं फ्रेंड। थ्री स्टेटमेंट है इसलिए two raise to the power three होगा, कितने आ गए फ्रेंड, एट आ गए। अगर दो स्टेटमेंट रहते तो two raise to the power two होता, कितने आउटकम आते फ्रेंड, फोर आते। ऐसे ही करके हम लोग फाइंड कर सकते हैं। तो मैं पहले पी क्यू आर के क्या करता हूँ, आउटकम लिख देता हूँ। पहले चार क्या हो जाएंगे फ्रेंड, ट्रू हो जाएंगे, उसके बाद चार क्या होंगे, फॉल्स हो जाएंगे। यहाँ पे मैंने ट्रू ट्रू फॉल्स फॉल्स भी लिख दिया फ्रेंड। अब क्या करते हैं, क्यू के लिखते हैं फ्रेंड। क्यू में क्या करना है, पहले दोनों ट्रू रहेंगे फ्रेंड, उसके बाद दोनों क्या रहेंगे, फॉल्स रहेंगे। अगेन फ्रेंड यहाँ पे दोनों क्या रहेंगे, ट्रू रहेंगे, उसके बाद दोनों क्या रहेंगे, फॉल्स रहेंगे। एंड आर में क्या करना है, अल्टरनेट लिखना है, पहला ट्रू, दूसरा क्या होगा, फॉल्स होगा, then true then false, again true again false friend, फिर ट्रू एंड फिर फॉल्स आ जाएगा। पी क्यू आर मैंने लिख दिया। अब क्या करना है फ्रेंड, पी और क्यू करना है फ्रेंड। पी और क्यू यूज करना है तो पहला क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा, ये वाला भी ट्रू होगा, ये ट्रू, ये ट्रू, ये ट्रू, ये ट्रू, ये वाला फॉल्स होगा फ्रेंड, एंड ये वाला भी क्या होगा, फॉल्स हो जाएगा, बिकॉज यहाँ पे ही मुझे दोनों फॉल्स मिले हैं।
अब हम लोग क्या फाइंड करेंगे फ्रेंड, नेगेशन ऑफ पी और क्यू फाइंड करेंगे। नेगेशन फाइंड करना है मतलब ट्रू का फॉल्स एंड फॉल्स का क्या होगा, ट्रू होगा। तो यहाँ पे ट्रू है तो ये हो जाएगा फॉल्स, ये फॉल्स होगा, ये भी फॉल्स होगा, ये भी फॉल्स होगा फ्रेंड, ये भी फॉल्स हो जाएगा, ये भी फॉल्स होगा, ये दोनों क्या होंगे, ट्रू हो जाएंगे। अब क्या फाइंड करना है फ्रेंड मुझे, अब फाइंड करना है नेगेशन ऑफ पी और क्यू और पी और क्यू, मतलब ये वाले पार्ट और ये वाले पार्ट में मुझे और का सिंबल यूज करना है फ्रेंड। तो अगेन अगर मैं इसमें और का सिंबल यूज करूंगा फ्रेंड तो पहला ट्रू होगा, दूसरा भी ट्रू, तीसरा ट्रू, चौथा ट्रू, पांचवा ट्रू, छठा ट्रू, सातवां एंड आठवां क्या भी हो जाएगा फ्रेंड, ट्रू हो जाएगा। अब फ्रेंड अब मुझे क्या करना है, अब ये वाला जो पार्ट हमने फाइंड किया है इसमें एंड आर यूज करना है फ्रेंड, मतलब आर का जो ट्रूथ टेबल है इसमें यूज करना है एंड के कनेक्टिव्स के साथ। तो अगर मैं फ्रेंड यहाँ पे यूज करूंगा तो ट्रू ट्रू क्या होता है, ट्रू होता है फ्रेंड, ये हो जाएगा फॉल्स, ये वाला ट्रू होगा फ्रेंड, ये वाला फॉल्स हो जाएगा, ये ट्रू हो जाएगा, ये वाला फॉल्स होगा, ये वाला ट्रू एंड ये वाला फॉल्स होगा फ्रेंड। तो यहाँ पे मैंने इसका भी ट्रूथ वैल्यू फाइंड कर लिया। अब मुझे क्या करना है फ्रेंड, जो हमारा थ्री वाला कॉलम है एंड जो हमारा सेवंथ वाला कॉलम है, ये हमारा सेवेंथ कॉलम है फ्रेंड और ये वाला मेरा थ्री वाला कॉलम है फ्रेंड। तो अगर मैं सेवेंथ एंड थ्री को कंपेयर करता हूँ फ्रेंड तो यहाँ पे मुझे देखो सेम ट्रूथ वैल्यू मिली है, true false true false and same यहाँ पे भी फ्रेंड वैसे ही मिली है। तो इससे क्या होता है फ्रेंड, हमारा जो क्वेश्चन नंबर नाइन ही ये प्रूव हो जाता है। चलिए फ्रेंड अभी हम लोग नेक्स्ट वाला क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करते हैं। फ्रेंड यहाँ पे जो टेंथ वाला क्वेश्चन दिया गया है, negation of in a bracket P double implies Q equivalence to in a bracket P and negation of Q bracket closed और in a bracket Q and negation of P, इसको मुझे क्या करना है फ्रेंड, प्रूव करना है। तो ये वाला क्वेश्चन भी आपको क्या करना पड़ेगा, होमवर्क करना पड़ेगा फ्रेंड, क्योंकि सिर्फ मैं पढ़ाऊंगा तो आपको नहीं आएगा, जब आप प्रैक्टिस करोगे तभी आएगा। तो ये वाला क्वेश्चन भी आप सॉल्व करोगे और कमेंट करके बताओगे आपको सेम आउटकम मिले हैं कि नहीं। और फ्रेंड अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो तो मैंने अपने इंस्टाग्राम पेज और फेसबुक पेज की लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप हमसे वहां पर भी जुड़ के डाउट पूछ सकते हो। आशा करता हूँ फ्रेंड आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो मोटिवेट करने के लिए लाइक जरूर करें और अपने फ्रेंड जिनको इस वीडियो से हेल्प हो सकती है उनको शेयर करें। साथ ही दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड ऐसे ही मैंने बहुत सारे टॉपिक के ऊपर वीडियो बना रखी है, वो सारी वीडियो आपको प्लेलिस्ट सेक्शन में मिल जाएगी। वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और मैथ्स को प्रैक्टिस करते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।
अरे कोरोना लॉकडाउन के बारे में भी बता दे। क्वारंटीन।